नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह आज आपके लिए लेकर आया हूँ EMPLOYABILITY SKILLS ITI student के लिए प्रैक्टिस सेट पाँच। दोस्तों आपको हम बता दें कि ये प्रैक्टिस सेट पाँच है। आप प्रैक्टिस सेट एक से लेकर चार तक पिछले वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है हमारा, फोन लाइन और मैडम मॉडेम कनेक्शन का उपयोग करके इंटरनेट से कनेक्शन के रूप में कहा जाता है। प्रत्येक क्वेश्चन का चार ऑप्शन है, broadband, dish, digital, dial up. Phone line और मॉडेम कनेक्शन का उपयोग करके इंटरनेट से कनेक्शन के रूप में कहा जाता है ब्रॉडबैंड। हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन उंड कनेक्शन के चरणों में शामिल नहीं है? कनेक्शन बनाना, डाटा ट्रांसफर करना, कनेक्शन समाप्त करना, यूजर नेम एवं पासवर्ड सुनिश्चित करना। निम्न में कौन इन कनेक्शन के चरणों में शामिल नहीं है? तो दोस्तों आपको हम बता दें यूजर नेम एवं पासवर्ड सुनिश्चित करना। हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत में इंटरनेट सेवा की शुरुआत किसने की? तो दोस्तों आपको हम बता दें कि भारत में इंटरनेट सेवा की शुरुआत जो है वी एस एन एल ने किया। तो हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, इंटरनेट के द्वारा किन सुविधाओं का प्रयोग किया जा सकता है? Mail, online chatting, world wide web, ये सभी। इंटरनेट के द्वारा किन सुविधाओं का प्रयोग किया जा सकता है? तो दोस्तों ये सभी हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, इंटरनेट पर हमारी गतिविधि किस पर निर्भर करती है? रुचि पर, संपर्क पर, विद्युत व्यवस्था पर, इनमें से कोई नहीं। इंटरनेट पर हमारी गतिविधि किस पर निर्भर करती है? तो दोस्तों आपको हम बता दें रुचि पर, इंटरेस्टेड। हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, डब्ल्यू डब्ल्यू का विस्तार रूप है world wide web, world wise word या वर्ल्ड वाइज वेब। तो डब्ल्यू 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 का विस्तार रूप है दोस्तों वर्ल्ड वाइड वेब। हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक कार्डिनल नंबर है? एक, पांचवा, आठवां या दूसरा। कौन सा एक कार्डिनल नंबर है? तो दोस्तों एक, हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, वॉवेल को बोलते हुए मोमेंट किन के मध्य होता है? जीभ तथा होठों के मध्य, जीभ तथा दांतों के मध्य, जीभ ही के द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो वॉवेल को बोलते समय किसके मध्य मोमेंट होता है दोस्तों? जीभ या होंठ के। तो दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, स्ट्रेस मूलतः क्या है? टेक्स्ट, फोर्स, कॉन्टेक्स्ट या इनमें से कोई नहीं। स्ट्रेस एक तरह का फोर्स है। हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सेमी वॉवेल की क्या विशेषता है? इसमें वॉवेल की विशेषता होती है, इसमें कॉन्सोनेंट की विशेषता होती है, इसमें वॉवेल और कॉन्सोनेंट दोनों की विशेषता होती है या कोई नहीं। तो सेमी वॉवेल की विशेषता होती है दोस्तों वॉवेल और कॉन्सोनेंट दोनों की। हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आईएसओ 9000 की मान्यता कब घोषित हुई? वर्ष उन्नीस सौ अस्सी, वर्ष उन्नीस सौ तिरासी, वर्ष उन्नीस सौ सतासी, वर्ष उन्नीस सौ नब्बे। तो आईएसओ 9000 की मान्यता कब घोषित हुई? तो दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ सतासी हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, आईएसओ 9000 प्रमाणीकरण के लाभ क्या है? यह उत्पादकता में वृद्धि करता है, यह लाभ में वृद्धि करता है, यह ग्राहक संतुष्टि में वृद्धि करता है या सभी। तो दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा सभी, डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, आईएसओ 9000 के संदर्भ में मानकीकरण का प्रयास करता है उत्पादों या आपूर्तिकर्ता के विनिर्देश या गुणवत्ता के प्रबंधन की प्रक्रिया या सभी। तो आईएसओ 9000 के संदर्भ में मानकीकरण का प्रयास करता है। दोस्तों आपको हम बता दें गुणवत्ता के प्रबंधन की प्रक्रिया, हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मानक किसी कंपनी की पर्यावरण संबंधी जिम्मेवारियों को मूल्यांकन करता है? आईएसओ 9000, आईएसओ 9001, 9004 या 14000। तो कंपनी की पर्यावरण संबंधी जिम्मेवारियों का मूल्यांकन करता है आईएसओ 14000। हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, उत्सर्जन एवं अन्य अपशिष्टों का मूल्यांकन करता है पर्यावरण प्रणाली मानक या प्रबंधक प्रणाली मानक या परिचालन प्रणाली मानक या सभी। तो दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा पर्यावरण प्रणाली मानक मूल्यांकन करता है, हमारा आंसर होगा ए नंबर।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, आईएसओ सर्टिफिकेट के विषय में क्या सत्य है? यह वातावरण प्रबंध के लिए कार्य करता है, यह केवल निर्वात करने की वाली कंपनियों के लिए है, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें से हमारा आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि आईएसओ चौदह हज़ार सर्टिफिकेट के विषय में क्या सत्य है? तो दोस्तों आपको हम बता दें कि यह जो है मानक की किसी कंपनी पर और संबंधित जिम्मेवारियों की मूल्यांकन करता है, तो इसलिए हमारा सत्य नहीं है, इनमें से कोई नहीं होगा। हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, मोबाइल एटीएम प्राप्त करने वाला पहला बैंक था। मोबाइल एटीएम प्रारंभ करने वाला पहला बैंक था एक्सिस, भारतीय स्टेट बैंक, आईसीआईसीआई बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक। तो दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा आईसीआईसीआई बैंक, हमारा आंसर होगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया द्वारा दृष्टिहीनों के लिए पहला बोलता एटीएम कहाँ स्थापित किया गया? महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश या गुजरात? तो सबसे पहले आपको हम बता दें यूनियन बैंक ऑफ इंडिया द्वारा दृष्टिहीनों के लिए पहला बोलता एटीएम गुजरात स्थापित किया गया। हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में किसका सबसे बड़ा एटीएम नेटवर्क है? भारतीय state bank, union bank, Axis bank या एचडीएफसी बैंक? तो दोस्तों भारतीय स्टेट बैंक का सबसे ज़्यादा नेटवर्क है। हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, लोगों द्वारा अपनी बात बचत को बैंकों में जमा कराने से होता है उत्पादन में वृद्धि, पूंजी में वृद्धि, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो लोगों द्वारा अपनी बचत को बैंकों में जमा कराने से होता है ए और बी दोनों, तो हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्न में किसके कारण बैंकों का महत्व है? पूंजी में वृद्धि, साख निर्माण, कीमतों में वृद्धि पर रोक, ये सभी। तो दोस्तों आपको हम बता दें इसमें जो है आपको ये सभी जो है महत्व है। हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बैंक निम्न कार्यों में सहायक सिद्ध होता है आर्थिक विकास में, वित्तीय साधनों के संतुलन में, पूंजी गतिशीलता में, ये सभी। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ये सभी डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बैंकों द्वारा निम्न कार्य आसान हो जाता है भुगतान, सार्वजनिक ऋण का प्रबंध, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि ए और बी दोनों है, भुगतान भी है और सार्वजनिक ऋण का प्रबंध भी। हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर।
सी नंबर दोस्तों। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, केवाईसी का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? बैंकों द्वारा, बीमा कंपनियों द्वारा, निर्यात ऋण एजेंसियों द्वारा या सभी? तो केवाईसी का प्रयोग हम बैंक द्वारा करते हैं, हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। केवाईसी का उद्देश्य होता है ग्राहक की पहचान, मनी लॉन्ड्रिंग का पता लगाना, आपराधिक गतिविधियों का पता लगाना। तो केवाईसी का उद्देश्य ये सभी होता है दोस्तों। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर। दोस्तों आपको हम बता दें कि ये प्रैक्टिस सेट पाँच था, आप प्रैक्टिस सेट एक से चार तक पिछले वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे ताकि अगले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। थैंक यू दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।